haryana भाजपा में दगाबाजों की रिपोर्ट तैयार। hisar, sirsa, sonipat में नपेंगे कई भाजपाई। तीन लोकसभाओं में हार का ठीकरा फूटा इन नेताओं पर। इन पदाधिकारियों की होने वाली है छुट्टी और विधानसभा चुनाव में इन भाजपाइयों की कटेगी टिकट। haryana में 10 की 10 सीटों पर जीत का दावा करने वाली भारतीय जनता पार्टी को congress के हिस्से गई पाँच सीटों पर खेल का पता चल गया है। इन पाँच सीटों पर हार में भीतरघात पर रिपोर्ट तैयार कर ली गई है। हार पर इस रिपोर्ट में भारतीय जनता पार्टी के कई विधायकों एवं पूर्व एमएलए और संगठन के कुछ पदाधिकारियों के नाम शामिल हैं। पुख्ता तौर पर तैयार की गई इस रिपोर्ट पर भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व की भी नज़र है। रिपोर्ट ऐसी कि hisar, sirsa व sonipat लोकसभा सीट पर हार के तमाम कारणों का लेखा जोखा तैयार किया गया है। इसके अलावा इस रिपोर्ट में अंबाला और रोहतक में भी भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों के हार के कारणों पर गहन चिंतन किया गया है। फिलहाल hisar, sonipat व sirsa की रिपोर्ट पूरी तरह तैयार है और यहाँ कई भाजपाइयों पर जल्द ही गाज गिरने वाली है। haryana में पाँच सीटों पर हार के कारणों में फंसे भाजपाइयों पर अगले कुछ दिनों में संज्ञान लिया जाना है। जानकारी यह कि इस खास रिपोर्ट में चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की गतिविधियाँ, मतदान और मतगणना के बाद आए परिणामों पर भी बूथ स्तर तक समीक्षा की गई है। रिपोर्ट तैयार करने से पहले सभी उम्मीदवारों से भी फीडबैक लिया गया था। उम्मीदवारों से भाजपा के भीतर ही सहयोग और असहयोग की पीड़ा मुख्यमंत्री नायब सैनी व पूर्व सीएम मनोहर लाल की मौजूदगी में हुई बैठक में दर्शाई गई। हैरत की बात यह कि मतदान से पहले ही जिन इलाकों की अंदर खाते शिकायतें मिल रही थी, उन्हीं क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों को नुकसान होने पर अब भाजपा के भीतर बड़े तूफान की स्थिति पैदा हो गई है। ये तमाम लेखा जोखा जल्द ही भाजपा के केंद्रीय संगठन को सौंपा जाएगा।
जिसका परिणाम आने वाले विधानसभा चुनाव में देखने को मिल सकता है। भाजपा के भीतर सबसे ज़्यादा चर्चा इस बात की है कि जिन विधानसभाओं में पार्टी के विधायक होते हुए लोकसभा चुनाव हारे हैं, वहां उन विधायकों को आने वाली विधानसभा चुनाव में टिकट देने का कोई औचित्य नहीं बनता। ऐसे में hisar, sirsa व sonipat में अनेक टिकट के दावेदारों पर गाज गिर सकती है। चर्चा यह कि केंद्रीय संगठन के पास रिपोर्ट पहुंचने के बाद ऐसे विधायक, पूर्व विधायक और संगठन से जुड़े अनेक पदाधिकारियों की कठोर जवाबदेही तय करने के अलावा केंद्रीय नेताओं के कोप का शिकार भी होना पड़ सकता है। हार के ठीकरे के लिए सामने आई इन लोकसभाओं में सबसे पहले hisar लोकसभा सीट पर भाजपा उम्मीदवार रणजीत सिंह चौटाला की हार की बात करें तो यहाँ टिकट के प्रबल दावेदार रहे कुलदीप बिश्नोई और कैप्टन अभिमन्यु के गढ़ों में भाजपा बेहतरीन परिणाम नहीं मान रही है। हांसी विधानसभा में उम्मीद से कम लीड भी रिपोर्ट में शामिल की गई है। इसके अलावा भाजपा के अनेक संगठन से जुड़े ऐसे पदाधिकारी भी शामिल किए गए हैं जिनकी शिकायत खुद उम्मीदवार रणजीत सिंह चौटाला कर चुके हैं। haryana सीट पर भाजपा उम्मीदवार को एक से डेढ़ लाख की बढ़त से उम्मीद जता रहे पार्टी के कर्णधारों को इस लोकसभा सीट पर हार के अनेक कारण सता रहे हैं। माना यह भी जा रहा है कि संगठन से जुड़े अनेक पदाधिकारियों ने पार्टी प्रत्याशी से शुरू से ही असहयोग की शिकायतें मिलना शुरू हो गई थी। ऐसे में लोगों को बार बार आगाह किए जाने के बावजूद और चेतावनी देने के बाद भी उनकी सक्रियता नहीं बढ़ पाई, जिसके कारण hisar सीट पर हार का मुंह देखना पड़ा। अब बात करते हैं sirsa लोकसभा सीट की, तो यहां पर भी इसी तरह के हालात सामने आए हैं। इस सीट पर भी रणजीत सिंह चौटाला की तरह बाहर से आए अशोक तंवर को टिकट दिए जाने के बाद अनेक भाजपाइयों के असहयोग की शिकायतें मिली हैं। यहाँ के कुछ नेता इस कदर असहज हुए कि औपचारिक रूप से चुनाव में अपनी भागीदारी दिखाते हुए भीतरघात से बड़ा खेल कर गए। इसके अलावा sirsa सीट पर सांसद रही सुनीता दुग्गल भी अशोक तंवर की चुनावी मुहिम में पूरी तरह सक्रिय दिखाई नहीं दी। न ही सुनीता दुग्गल का भाजपा उम्मीदवार के प्रति कोई तालमेल ही दिखाई दिया।
जिसके कारण sirsa सीट पर 2019 में मिली बम्पर जीत के मुकाबले congress उम्मीदवार कुमारी sailja को बम्पर लीड के साथ मिली जीत से भाजपा उम्मीदवार अशोक तंवर को शिकस्त मिली। भाजपा के लिए हार की कड़ी में haryana की sonipat लोकसभा सीट पर भी हार की समीक्षा बेहद ही गंभीर स्थिति में की गई है। भाजपा की हार पर समीक्षा में कई भाजपा नेताओं के असहयोग की चर्चा है। यहाँ भाजपा के प्रदेश महामंत्री व राई विधानसभा के विधायक मोहनलाल बड़ौली को मैदान में उतारा गया। चुनाव प्रचार में बेहतर पोजीशन के साथ ही सांसद रमेश कौशिक का टिकट कटने के परिणाम भी साथ साथ प्रभावित करने लगे। रमेश कौशिक भी भाजपा उम्मीदवार बड़ौली के चुनाव प्रचार में कन्नी काटते नजर आए। इसी के साथ लोकल भाजपाई भी असहयोग दिखाने लगे तो भाजपा के वरिष्ठ नेताओं को शिकायत कर आगाह किया गया। लाख जतन के बाद भी भाजपा के इन पदाधिकारियों और नेताओं ने कोई सक्रियता नहीं दिखाई। इस दौरान भाजपा प्रत्याशी बड़ौली ने सीएम नायब सैनी व पूर्व सीएम मनोहर लाल को अनेक प्रमाण तक दिए, परंतु कुछ ना हो सका। अब असहयोग करने वाले इन सभी संगठन व पार्टी से जुड़े लोगों को भीतरघात के लिए रिपोर्ट में दर्ज किया गया है, जिसका खामियाजा भुगतने का भी एहसास करवाया जा रहा है। फिलहाल भाजपा का केंद्रीय संगठन दिल्ली शपथ ग्रहण समारोह में व्यस्त है। केंद्र में सरकार बनने के बाद पूर्ण बहुमत न आने के कारणों पर आकलन का दौर शुरू होने वाला है। इस कड़ी में haryana की पाँच सीटों में hisar, sirsa व sonipat सीट की रिपोर्ट पर भी गौर किया जाएगा। haryana में तीन महीने बाद विधानसभा के चुनाव होने हैं। इस आधार पर haryana के इन तीनों लोकसभा की 27 विधानसभाएं और अधिक अहम हो जाती हैं। इस रिपोर्ट के जरिए किसी को टिकट से महरूम तो अनेक कर्मठ भाजपाइयों को टिकट के रूप में इनाम मिलने वाला है। फिलहाल ज्यादा चर्चा भाजपा के शीर्ष नेतृत्व की ओर से गिरने वाली गाज की है। अब देखना यह कि भाजपा के किन धुरंधरों पर गाज गिरने वाली है और किन हारे हुए प्रत्याशियों की शिकायत का शिकार होने वाले हैं। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर साझा करें। Page at noon channel subscribe नहीं किया है तो कृपया ज़रूर करें। शुक्रिया।